ये है मेरा laptop और ये है मेरा pc. इन दोनों में से लेना कौन सा है, क्यों लेना है, कब लेना है, कैसे लेना है, हम ये दोनों मशीन को कंपेयर करेंगे और लास्ट में जो रिजल्ट निकलेगा that is definitely going to surprise you. सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ये दोनों की परफॉर्मेंस की, और परफॉर्मेंस के लिए जिम्मेदार है प्रोसेसर। कंपनी पूरी तरह अलग प्रोसेसर डिजाइन करते हैं desktop के लिए जिसे desktop प्रोसेसर कहा जाता है, और laptop के लिए जिसे मोबाइल प्रोसेसर कहा जाता है। और ये दोनों प्रोसेसर का डिजाइन और architecture काफी अलग है। आप टीडीपी समझते हो, थर्मल डिजाइन पावर, सारा परफॉर्मेंस का खेल ये टीडीपी का ही है। टीडीपी रेटिंग मतलब कौन सा मशीन कितना वाट्स ऑफ हीट को हैंडल कर पाता है। laptop का टीडीपी रेटिंग है 15 से लेके 60 वाट तक, जबकि desktop का टीडीपी रेटिंग है 50 वाट से लेके 200 वाट तक। मतलब desktop का टीडीपी रेटिंग ज्यादा है और मशीन के अंदर में जो हीट जनरेट होता है वो मेनली होता है प्रोसेसर पे, और जितना प्रेशर आप प्रोसेसर में डालते हो उतना ही ज्यादा हीट प्रोड्यूस होता है। laptop प्रोसेसर को डिजाइन किया जाता है कि वो up to 60 watt of heat को ही टॉलरेट कर सके। अब ज्यादा प्रेशर डालोगे तो हैंग हो जाएगा और बोलेगा बस भाई हमसे और नहीं हो पाएगा। लेकिन desktop प्रोसेसर 200 वाट तक का हीट को हैंडल कर सकता है। मतलब desktop एकदम गधे का तरह कितना भी लोड डालो काम कर लेगा, और ये नाजुक कली है, थोड़ा प्रेशर डाला कि नहीं नौटंकी शुरू। तो परफॉर्मेंस के बैटल में clear winner is the desktop. The next factor is the portability. अगर आप desktop यूजर हो तो आपको दिन भर एक ही कुर्सी में चिपका रहना पड़ेगा, और दिन भर एक ही जगह में बैठे रहने से आपका
तू समझा? हाँ।
एक बार दिन भर बैठ के देखो सब समझ में आ जाएगा। साथ ही में desktop अकेला काफी नहीं है, इसको चाहिए एक बड़ा सा टेबल और ये सब तामझाम, तभी ये ठीक से काम करेगा। पर laptop बना ही है पोर्टेबिलिटी के लिए। आप अपना मनपसंद जगह में बैठ के रिलैक्स होके सारे काम कंप्लीट कर सकते हो। कोई भी एक जगह में खुट्टा गाड़ के बैठने का जो पनिशमेंट है वो laptop के साथ में बिल्कुल नहीं है। साथ में अगर आप ऑफिस वर्क और business प्रेजेंटेशन करते हो तो आपका चॉइस laptop ही होना चाहिए, desktop का कोई जगह नहीं है। तो पोर्टेबिलिटी के केस में clear winner is the laptop. लेकिन अगर आप इन दोनों का बूटिंग टेस्ट नहीं देखा तो फिर क्या देखा, वो करेंगे, लेकिन उससे पहले देख लेते हैं अपग्रेडेबल सेक्शन में कौन विनर है। laptop में मोस्टली आप इसका रैम और एसएसडी को ही अपग्रेड कर सकते हो, वो भी अगर कंपनी चाहे तो। कई laptop का मॉडल ने तो मना ही कर दिया, कोई अपग्रेडेबल ऑप्शन नहीं चलेगा, जो दिया बस उसमें ही खुश रहो, क्योंकि उसमें रैम और एसएसडी सॉलिड होता है। आप कुछ दिन laptop में काम करने के बाद आपको लगा कि नहीं मुझे एक नया एप्लीकेशन के बारे में जानना है, सीखना है, और वो एप्लीकेशन को जब आप laptop में इंस्टॉल करने जाओ और एप्लीकेशन मना कर दे भाई नहीं हम इसमें इंस्टॉल होंगे ही नहीं क्योंकि इसमें 8 GB RAM दिया गया है, लेकिन हमको तो चाहिए 16 GB, लेकिन आप तो अपग्रेड कर ही नहीं पाओगे क्योंकि आपका तो रैम सॉलिड है। ये कुछ laptop की बात कर रहा हूँ, लेकिन desktop का केस में ऐसा कोई ड्रामा नहीं है। बस ये ढक्कन खोलो और जो मर्जी उसे चेंज कर लो, ये जरा से भी चूचा नहीं करेगा। तो अपग्रेडेबल सेगमेंट में clear winner is the desktop. अब the most interesting test, the booting test. तो बता दें आपको दोनों मशीन्स M.2 SSD पे चलता है और desktop में Ryzen 7 3800 XT लगाया गया है प्रोसेसर, जबकि laptop में Ryzen 5 5600H लगाया गया है। प्रोसेसर के हिसाब से desktop तो पावरफुल हुआ। 3 2 1।
यहाँ पे विक्टस का लोगो आ चुका है, यहाँ पे बूट मेनू ऑन हो गया, स्क्रीन आ चुका है, laptop तो ऑन हो गया है, लेकिन ये भाई साहब अभी काम चल रहा है इस पे। Powerful processor Ryzen 7 3800 XT desktop है। हाँ अब आया, let's go to password. हाँ ये करीब करीब 40 सेकंड लिया है और वो करीब करीब 16 सेकंड लिया है। और ये laptop का केस में सिर्फ मेरा टेस्ट नहीं, मैंने कहीं और टेस्ट देखा है जिसमें फास्ट बूट तो ऑलवेज laptop ही होता है। कारण है ऑप्टिमाइजेशन। तो laptop का पार्ट्स एक दूसरे को जानते हैं तो ये लोग फुल्ली ऑप्टिमाइज्ड होते हैं, तो तुरंत जाग जाते हैं। और desktop में तो अलग अलग पार्ट्स होते हैं और एक दूसरे में ठीक से बनता नहीं है वो लोग का, तो स्टार्ट होने के लिए भी थोड़ा टाइम ले लेता ही है। तो बूटिंग टेस्ट में तो laptop आगे निकल गया, that's it. लेकिन बात तो ये दोनों मशीन का सर्विस एंड रिपेयर का भी है। वो देखने से पहले हम देखते हैं कि पावर कंजप्शन का क्या खेल है। और अगर आपके एरिया में फ्रीक्वेंट पावर कट है तो आपके लिए desktop एक सरदर्द बनने वाला है, क्योंकि जितना बार पावर कट रहेगा उतना बार आपको सिस्टम बंद करना पड़ेगा। हाँ कोई कोई इन्वर्टर पे चला लेता है, लेकिन वो भी ज्यादा देर नहीं, आपका इन्वर्टर का बैटरी जल्दी ये चूस लेगा। और तब जब आपके दिमाग खराब होगा डेफिनेटली भाई को याद कर लेना, मैंने बोला था नहीं लेना, पावर कट है तो। और on the other hand laptop दिन भर चला लो आप इन्वर्टर पे, कोई चिंता नहीं है। तो पावर कंजप्शन के मामले में laptop is the winner. Next segment is the pocket segment. आपके पॉकेट में कितना जोर पड़ने वाला है ये दोनों मशीन के साथ में। यूनिवर्सल रूल ये है कि अगर आप desktop बनाते हो तो आपको सस्ता में desktop बन जाएगा। मान लीजिए आपको एक 20,000 के अंदर में एक बिल्ड बनाना है, आप आराम से बना सकते हो, अपने मनपसंद पार्ट्स को चूज करके बना सकते हो। अगर आपके पास पैसा का शॉर्टेज है तो भी आप एडजस्ट कर सकते हो। मान लीजिए आपको एक अच्छा प्रोसेसर लेना है, आप प्रोसेसर ले लिया, लेकिन रैम बस एक ले लिया, SSD थोड़ा कम ले लिया, बाद में उसे अपग्रेड भी कर सकते हो। लेकिन laptop के केस में ऐसा नहीं है। और अगर 20,000 लेके आप laptop ढूंढने गए हो तो आपको मिलेगा बाबा जी का ठुल्लू, और जो जबरदस्ती मिलेगा वो एकदम खत्म होगा। तो एटलीस्ट 30,000 तो आपको laptop के लिए सोच के रखना पड़ेगा, और उतना दाम में आप अच्छा एक desktop बिल्ड कर सकते हो। तो अभी जो प्राइस के बारे में ज्ञान मिला है, ये सारे रूल 2021 में नहीं था, क्योंकि तब GPU का रेट डबल या तो ट्रिपल फोल्ड ज़्यादा था, और ये बेचारा मशीन अभी भी बिना GPU का ही पड़ा हुआ है, और इसमें लगभग 80,000 रुपीज़ खर्च हो गया है। जबकि ये laptop में हमने जस्ट 55,000 खर्च किया, जिसमें हमको अच्छा खासा प्रोसेसर मिल गया Ryzen 5 5600H, और अच्छा GPU भी मिल गया that is GTX 1650। जबकि GTX 1650 का अभी का रेट चला है 20,000 रुपीज़, जिसमें और थोड़ा डालने से एक नया laptop आ जाता है। तो ये कहानी था 2021 का, और अभी GPU का रेट कम हो रहा है, और ये तो टाइम टाइम का बात है किसका दाम आसमान छुए और कौन अपने औकात में है। तो जनरली स्पीकिंग desktop का रेट कम ही होता है, तो प्राइस के मामले में desktop is the winner. तो अभी तक जितना सारा ज्ञान का प्रदर्शन किया है, इस पे अगर आप डिसाइड कर लिया है कि कौन सा आपको लेना चाहिए तो आप थोड़ा जल्दी हो, थोड़ा फाइनल रिजल्ट का वेट कर लो। लेकिन उससे पहले देखते हैं रिपेयर एंड सर्विस का क्या खेल है। अगर आप एक desktop यूजर हो और कोई पार्ट खराब हो गया, जस्ट ढक्कन खोलिए, रिप्लेस करिए, काम बन गया। और उसके लिए अगर आप बिगिनर भी हो, 2-4 यूट्यूब वीडियो देखो, बस you can fix the problem. पर laptop का केस थोड़ा डिफरेंट है। अगर आपके आसपास सर्विस सेंटर है, वेरी गुड, वहां जाकर दे दो, वो ठीक कर देंगे, उसमें थोड़ा चार्ज कर लेगा। अगर आपके आसपास सर्विस सेंटर नहीं है और या तो आपके पास जो laptop है वो आउटडेटेड है तो उसका पार्ट्स भी मिलना मुश्किल है। जैसे कि ये laptop आसूस का है, स्क्रीन खराब हो गया और सेम मॉडल का स्क्रीन मिल नहीं रहा है, तो जुगाड़ में हमने चाइना का एक स्क्रीन लगा दिया। तो अब ये laptop नहीं रहा, ये बन गया desktop. काम तो चल रहा है पर बन गया desktop, तो laptop का सारा फीचर बर्बाद। और ये रहा दूसरा डब्बा, पूरा सिस्टम सही है एक्सेप्ट the motherboard, लेकिन इसे चाहिए इसी कंपनी का इसी मॉडल का मदरबोर्ड, कोई और मदरबोर्ड इसको जमेगा नहीं और मदरबोर्ड मिल नहीं रहा है, तो ये भाई साहब ऐसे ही पड़ा हुआ है। और यहीं पे desktop होता तो कोई चिंता नहीं होता, जस्ट प्रोसेसर का सॉकेट नंबर देखता और कोई भी मदरबोर्ड इसमें लगा देता, वो भी खुद में। और इसका जो मदरबोर्ड का प्रॉब्लम है, या तो पूरा मदरबोर्ड को रिप्लेस करना है या तो चिप लेवल का काम है, जो हमसे तो होगा नहीं, वेल ट्रेंड टेक्नीशियन ही कर सकता है। लेकिन desktop होता मैं खुद ही रिप्लेस कर लेता। तो रिपेयर एंड सर्विस के मामले में ये भाई साहब लीड कर रहा है। और नेक्स्ट यूजर फ्रेंडली के मामले में laptop is the best choice. आप जहां मर्जी वहां लेके जाओ, ढक्कन खोलो, ऑन करो, काम करो। और जबकि desktop के केस में आपको भागे दौड़े desktop के पास आना पड़ेगा, तभी जाके आपका काम होगा। और desktop के मामले में कभी कभी ऐसा होता है कि आपको मॉनिटर में पावर सप्लाई नहीं आ रहा है, कभी कैबिनेट में पावर सप्लाई नहीं आ रहा है, तो थोड़ा कॉम्प्लेक्स होता है, 4-5 वायर यहाँ से वहां जा रहा है, ऐसा कोई पंगा नहीं है laptop में। तो यूजर फ्रेंडली के केस में laptop is the clear winner. And next the most different idea on the screen. हमने कई सारे यूट्यूब वीडियोस देखा है, रिसर्च किया है, उसमें मोस्टली लोग ये बोल रहे थे कि जो desktop है उसका साथ जो स्क्रीन आता है उसमें एडवांटेज मिलता है, क्योंकि इसमें बड़ा स्क्रीन मिलता है। आप कितना बड़ा स्क्रीन अपने हिसाब से चूज कर लो। जैसे हमने लिया है 21.5 इंच का स्क्रीन है ये, और जबकि laptop के पास है जस्ट 15.6 इंच, ओ सॉरी 16 इंच का laptop है। लेकिन मेरा बोलना ये है, अगर जब आप प्रोडक्टिव काम करते हो तो आपको एक मॉनिटर से घंटा भी कुछ नहीं होगा, आपको एटलीस्ट 2 मॉनिटर तो चाहिए ही। हमने desktop के साथ में एक स्क्रीन ले लिया, इसमें तो काम होना नहीं है, हमको और एक स्क्रीन लेना है, तब जाके प्रोडक्शन फास्ट होगा और मजा भी आएगा। और सेम प्रॉब्लम laptop के साथ में भी। तो मेरे हिसाब से laptop हैज the advantage. जब आपको एक्स्ट्रा मॉनिटर लेना ही है उसे घर में रखो, और जरूरी नहीं है जब आप laptop ले रहे हो कि दिन भर आपको प्रोडक्शन काम ही करना है। जब आप लंबा काम करके थक गए हो, बाहर जाके बैठे हो, तब आप रिसर्च काम करो, स्क्रिप्टिंग भी काम करो, तब आपको बड़ा मॉनिटर का जरूरत नहीं है। लेकिन जब एडिटिंग कर रहे हो वापस डेस्क पे आओ और डेस्क पे बैठ के सारा काम यूटिलाइज करो। कहीं ट्रैवल कर रहे हो, आपको बड़ा मॉनिटर लेने की जरूरत नहीं है, आप ट्रैवल में रिसर्च वर्क का काम करो। और जब आप बड़ा मॉनिटर के पास आ जाओगे तभी आप कंटेंट क्रिएट कर लीजिए। लेकिन desktop के साथ में क्या है, आपको यहीं पे फिक्स रहना पड़ेगा, आपको रिसर्च वर्क करना है, स्क्रिप्टिंग करना है और कुछ भी करना है, आपको यहीं बैठे करना है, आपको फ्रीडम ही नहीं है कहीं घूम के काम करने का। और जो बड़ा बड़ा मॉनिटर है वो सिर्फ gaming या content creation के लिए ही हेल्प होता है, वो बाकी टाइम में बड़ा मॉनिटर का कोई मतलब नहीं बनता। तो स्क्रीन के मामले में मेरे हिसाब से laptop is the winner, because इसमें आपको content creation के लिए एक्स्ट्रा मॉनिटर प्लस एक पोर्टेबिलिटी का फीचर्स भी मिल रहा है। And rest choice is yours. ये मेरे सोचने का तरीका है, लेकिन आपका डिफरेंट भी हो सकता है और मेरा चॉइस आप नहीं जानोगे। लेकिन उससे पहले एग्रीगेट रिजल्ट देख लेते हैं। ये दोनों मशीन का बैटल में laptop जीतता है portability, booting speed, power consumption, screen and user friendly, जबकि desktop बाजी मारता है performance, upgradability, cost, repair and service. अब आपके काम के हिसाब से आपको कौन सा मशीन लेना चाहिए? आपको laptop के साथ जाना चाहिए अगर आप बिजनेसमैन हो, coding करते हो, architecture, office work, student, gaming, video editing, animation and graphic design. और आपको desktop के साथ जाना चाहिए अगर आप सीरियस गेमर हो, हाई एंड कंटेंट क्रिएटर हो और आपका बैंक बैलेंस से पंगा चल रहा है। अगर बैंक बैलेंस से पंगा नहीं चल रहा है तो आपको अपग्रेडेबल ऑप्शन का कोई जरूरत नहीं है, आप एक ही साथ ही सही पैकेज उठा सकते हो और सर्विस एंड रिपेयर का भी कोई पंगा नहीं है। मुझे पसंद है laptop, हालांकि घर में दो laptop फेंका पड़ा है, लेकिन तब भी I love portability. मैं दिन भर भागा दौड़ी करता रहता हूँ और कहीं जगह हम जाते रहते हैं जहाँ पे laptop पकड़े और चल दिए, और वहां पे जाके सारा ऑफिशियल का काम, रिसर्च वर्क, स्क्रिप्टिंग वगैरह हम कर लेते हैं और इसके साथ में तो हम नहीं कर सकते चीज। और प्लस जब करंट जाता है तो ये अपना हाथ खड़ा कर देता है। और मेरे पास दो वैकेंसीज है स्क्रिप्ट राइटिंग के, अगर आप इंटरेस्टेड हो Instagram का लिंक नीचे दिया गया है, डीएम करो, फिर बात करते हैं। अगर आपको ये पीसी बिल्ड देखना है डिटेल में, ये रही पूरी वीडियो और ये laptop की पूरी ज्ञान इस वीडियो में है, जाके देख लो, मजा आ जाएगा।